नमस्कार कृषि योद्धाओं, अपन ने लास्ट टाइम जो बात की भैंसों की नस्लों के बारे में बात की, बेसिक बात पढ़ ली थी अपन ने। आज अपन बात करेंगे एक एक नस्ल के बारे में। कल मैंने आपको बताया था जो भैंसें होती है दो प्रकार की होती है, जलीय और दलदली। भारत में जो भैंसें पाई जाती है वो होती है जलीय, और जलीय भैंसें भी दो प्रकार की बताई थी, भारी और हल्की। तो भारी नस्लें तीन बताई थी आपको, पहली मुर्रा, नीली रावी और जाफराबादी। तो बात करेंगे पहले आपके सामने स्क्रीन के सामने आपकी जो नस्ल दी गई है वो है नस्ल मुर्रा। तो पहले बात करें इसका उत्पत्ति स्थल, तो उत्पत्ति स्थल माना जाता है पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी यूपी। इसके अलावा अपन बात करें पंजाब, हरियाणा और दिल्ली, और दिल्ली ये इसका उत्पत्ति स्थल माना जाता है। अब यहां से एक कॉमन क्वेश्चन आता है, देखो पश्चिमी उत्तर प्रदेश, इसका मेन जो उत्पत्ति स्थल माना जाता है पश्चिमी उत्तर प्रदेश माना जाता है। मैं आपके सामने राजस्थान का डायग्राम बनाकर बता रहा हूं आपको। देखो ये राजस्थान का डायग्राम है और राजस्थान की जो सीमा को पांच राज्य टच करते हैं। इधर आ गया पंजाब, इधर आ गया पंजाब, इधर आ गया हरियाणा, हरियाणा, इधर आ गया यूपी, इधर एमपी और इधर आ गया गुजरात। ये पांच राज्य टच करते हैं और इधर आ रहा है अपना पाकिस्तान। ध्यान रखना ये आ गई अंतर्राष्ट्रीय सीमा, यहां से लेकर यहां तक बाड़मेर तक ये जो सीमा है ये है पाकिस्तान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा, और ये जो सीमा बच गई ये बच रही है अंतर्राज्यीय सीमा। मतलब कह सकते हैं राजस्थान की जो सीमा है, इसलिए सीमा है, उसको पांच राज्य टच करते हैं, पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी, यूपी और गुजरात, पांच राज्य। अब इसका जो उत्पत्ति स्थल माना जाता है यहां पर माना जाता है पाकिस्तान, ये उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश। अब इधर की साइड आ गया दिल्ली, दिल्ली। तो ध्यान रखना राजस्थान में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो भी राजस्थान में सबसे ज्यादा ये नस्ल कहाँ पाई जाती है, तो देखो दिल्ली जो बॉर्डर है यहाँ पर आ गया अलवर, यहाँ पर भरतपुर और यहाँ पर धौलपुर। तो राजस्थान में मुख्य रूप से इन तीन जिलों में यूपी बॉर्डर को जो टच कर रहे हैं इन जिलों में सबसे ज्यादा पाई जाती है। बात करेंगे अब अपन एक एक डिटेल्स इसके बारे में, मुर्रा नस्ल के बारे में। देखो एग्जाम में हमेशा मुर्रा नस्ल और इसके अलावा जाफराबादी, ये दो नस्लें और एक है भदावरी, इन तीन नस्लों से हमेशा एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पहले देखते हैं इसका उपनाम। तो जो मुर्रा नस्ल है इसका उपनाम क्या है? इसका उपनाम है देहली भैंस। ध्यान रखना ये एग्जाम में क्वेश्चन भी आया हुआ है, देहली भैंस के नाम से किस नस्ल को जाना जाता है, तो वो हो गई मुर्रा। साथ में इसका एक और नाम है, राजस्थान में इस भैंस को बोला जाता है खुंडी, खुंडी के नाम से प्रसिद्ध नस्ल है। तो खुंडी किसे कहा जाता है और देहली भैंस किसे कहा जाता है, ये दोनों इसके क्या हो गए उपनाम। अगर इसके रंग रूप की बात करें या शारीरिक विशेषता की बात करें तो इसका जो रंग होता है, इसका रंग होता है पशु का रंग काला, इसका रंग होता है काला या स्याही के समान, स्याही के समान, स्याही के समान क्या होता है, इसका रंग होता है। और यह आपको फोटो में दिखाई दे रहा है, इसका रंग होता है काला होता है या फिर स्याही के समान। लेकिन एक उसमें विशेषता है, इसके मुंह, इसके मुंह हो गया, पैर हो गए और पूंछ हो गई, यहां पर सुनहरे रंग के क्या पाए जाते हैं, बाल पाए जाते हैं। तो कह सकते हैं अपन मुंह है, पैर और पूंछ पर, पूंछ पर सुनहरे रंग के बाल, सुनहरे रंग के बाल पाए जाते हैं, सुनहरे रंग के बाल पाए जाते हैं। दो विशेषता इसकी, उपनाम हो गया दहली भैंस और खुंडी। अगर बात करें इसका रंग, तो पशु का रंग कैसा होगा, काला या स्याही के समान। और मुंह और पैर और पूंछ पर क्या पाए जाते हैं, सुनहरे रंग के बाल पाए जाते हैं। क्वेश्चन खूब बार आया हुआ है, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके सींग जलेबी के आकार के होते हैं। देखो आप फोटो में देखिए, आप इसके सींग जो होते हैं जलेबी के आकार के, तो इसके सींग कैसे होंगे, सींग जलेबी के आकार के, जलेबी के आकार के। ये क्वेश्चन जेट लेवल में खूब बार पूछा गया, जलेबी के आकार के सींग किस नस्ल के पाए जाते हैं, तो वो आ गई मुर्रा नस्ल। अगर बात करें इसकी सबसे ज्यादा दूध, जितने भी भैंसों की नस्लें हैं, भारतीय जो नस्लें हैं, सबसे ज्यादा दूध देने वाली नस्ल भी कौन सी है, तो वो भी है मुर्रा। तो सबसे ज्यादा, या बोल सकते हैं अपन सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल, दूध देने वाली नस्ल, नस्ल भी कौन सी है, वो भी मुर्रा। सबसे ज्यादा जितनी भी भैंसें हैं, सबसे ज्यादा दूध देने वाली नस्ल कौन सी है, मुर्रा नस्ल है। अब यहां से क्वेश्चन आएगा कि व्यापारिक दृष्टि से, व्यापारिक मतलब बिजनेस के रूप में, बिजनेस के रूप में मतलब दूध हो गया, घी हो गया, मक्खन, तो व्यापारिक दृष्टि से भैंस की सबसे श्रेष्ठ नस्ल कौन सी मानी जाती है? क्वेश्चन आएगा व्यापारिक दृष्टि से, व्यापारिक दृष्टि से भैंस की सबसे श्रेष्ठ नस्ल, भैंस की सबसे श्रेष्ठ नस्ल, सबसे श्रेष्ठ नस्ल नस्ल कौन सी है, वो कौन सी आएगी, मुर्रा आएगी। व्यापारिक मतलब यहां कह सकते हैं अपन घी, दूध और मक्खन, मक्खन उत्पादन की दृष्टि से भैंस की सबसे श्रेष्ठ नस्ल कौन सी मानी जाती है, मुर्रा। एक क्वेश्चन और आएगा, जितने भी भैंस की नस्लें हैं विश्व में सबसे सुंदर नस्ल, भैंस की सबसे सुंदर नस्ल, इसको मैं रेड पेन से लिख रहा हूं, ध्यान रखना आप, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे सुंदर नस्ल, भैंस की सबसे सुंदर नस्ल, सुंदर नस्ल कौन सी मानी जाती है, वो मानी जाती है मुर्रा नस्ल को माना जाता है सबसे सुंदर नस्ल।
और इस जो नस्ल है, ये जो नस्ल है मुर्रा नस्ल, इसके जो नर पशु होते हैं, मतलब पाडा बोल सकते हो आप, नर पशु होते हैं, वो कृषि कार्यों में लिए जाते हैं। आप यूपी साइड में जाओगे तो वहाँ पर गन्ना सबसे ज़्यादा होता है, तो गन्ने को लदने के लिए, जो बोझा बोझा ढोने के लिए जो भी काम में लिए जाते हैं, वो कौन सी नस्ल के नर पशुओं को लिए जाते हैं, वो लिए जाते हैं मुर्रा नस्ल के। तो पांच इंपॉर्टेंट विशेषता, तो ये क्या होगी। अगर इसके दूध उत्पादन की बात करें अपन, दूध उत्पादन दूध उत्पादन तो लगभग अब विश्व में देखो यहां लाइन लिखी हुई है, सबसे ज्यादा दूध देने वाली नस्ल है। तो इसका जो दूध उत्पादन है वो है 1800 से 2500 लीटर, 1800 से 2500 लीटर प्रति ब्यावत। हर ब्यावत में इसका जो औसत दूध उत्पादन माना जाता है 1800 से 2500 लीटर माना जाता है। अगर वसा की बात करें, वसा फैट की बात करें, तो वसा इसमें होती है लगभग सात परसेंट क्या पाई जाती है इसके दूध में वसा की मात्रा पाई जाती है। तो ये थी अपनी सबसे इंपॉर्टेंट नस्ल, और वो नस्ल कौन सी थी, मुर्रा नस्ल थी। तो दोस्तों ध्यान रखना, इस नस्ल के बारे में हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये इसकी इंपॉर्टेंट विशेषता थी। अगर बात करें अपन नेक्स्ट नस्ल की, तो जो अगली नस्ल है वो नस्ल है नीली रावी। देखो नीली रावी आपकी स्क्रीन के ऊपर है और सबसे इंपॉर्टेंट नस्ल है। अब मैं एक बात बता रहा हूं आपको, पहले इसके उत्पत्ति स्थल की बात कर ले तो इसका उत्पत्ति स्थल है पाकिस्तान के, पाकिस्तान के मोंटगोमरी, मोंटगोमरी जिले की पाकपटन तहसील, पाकपटन तहसील, तहसील। देखो पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले की पाकपटन तहसील। अगर आपसे पूछे भारत में इसका उत्पत्ति स्थल क्या है, तो पंजाब का फिरोजपुर जिला, पंजाब का फिरोजपुर, पंजाब का फिरोजपुर जिला क्या माना जाता है, इसका उत्पत्ति स्थल माना जाता है। अब मैं मैप की सहायता से आपको समझा रहा हूं, ये अपने भारत राजस्थान का मैप है और इधर की साइड आ गया पंजाब। ध्यान रखिए दोस्तों, इसको गौर से देखना, यहां आ गया पंजाब, इधर आ रहा है पाकिस्तान। मैंने अभी बताया था इधर कौन सा आ रहा है, पाकिस्तान, यहां पर पाकिस्तान है। अब देखिए एक चीज नोट करना, पंजाब आ गया, इधर आ गया पाकिस्तान। पंजाब में यहां पर है गंगानगर, श्री गंगानगर, यहां पर आ गया हनुमानगढ़, इधर आ रहा है बीकानेर, इधर आ रहा है जैसलमेर, इधर आ रहा है बाड़मेर। देखो यहां पर गंगानगर, यहां पर आ रहा है हनुमानगढ़, यहां पर बीकानेर, यहां पर जैसलमेर और यहां पर आ रहा है बाड़मेर। और इधर की साइड आ रहा है कौन सा, पाकिस्तान, जो अंतरराष्ट्रीय सीमा है। यहां पर देखो पाकिस्तान का मोंटगोमरी आ रहा और यहां पर आ रहा पंजाब का फिरोजपुर जिला। यहां पर एक नदी बहती है, ध्यान रखना, ये जो नदी जा रही है, ये नदी जा रही है पंजाब के फिरोजपुर जिले से।
इस नदी की क्या विशेषता है? इस नदी का नाम है सतलज, सतलज, इस नदी का नाम है सतलज नदी, और इसका जो पानी होता है वो होता है नीला। तो सतलज नदी का ये जो पानी होता है ये होता है नीला, और इस नीले पानी के पास में, इस नदी के किनारे पर ही ये भैंस सबसे ज्यादा पाई जाती है। तो इसका उत्पत्ति स्थल भी क्या मान लिया, पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले की पाकपटन तहसील, और भारत में इसका माना जाता है पंजाब का फिरोजपुर जिला। यहाँ पे सबसे ज्यादा पाई जाती है इस नदी, मतलब कह सकते हैं सतलज नदी का पानी नीला होने के कारण इस भैंस का नाम क्या पड़ गया, नीली रावी, क्योंकि ये इस एरिया में ही सबसे ज्यादा पाई जाती थी, इसलिए इसका नाम निकाल दिया नीली रावी। तो यहां तक किसी को दिक्कत नहीं होगी। अगर बात करें आपको भारत में सबसे ज्यादा कहां पाई जाती है ये नस्ल, अभी मुर्रा की बात करें तो मुर्रा का उत्पत्ति स्थल था पश्चिमी उत्तर प्रदेश। तो मुर्रा में मैंने एक चीज लिखाना भूल गया था मैं, ध्यान रखना, ये जो मुर्रा नस्ल थी राजस्थान में, राजस्थान में कहां पाई जाएगी, ये सबसे ज्यादा पाई जाएगी अलवर जिले में। ध्यान रखना, अलवर जिले में सबसे ज्यादा पाई जाएगी, और अलवर के साथ साथ में भरतपुर में भी पाई जाती है और धौलपुर में भी पाई जाती है, क्योंकि ये जिले इसके साथ के हैं, अलवर, भरतपुर और धौलपुर। लेकिन क्वेश्चन आ जाए सबसे ज्यादा मुर्रा नस्ल कहां पाई जाती है, तो राइट आंसर क्या आएगा, अलवर आएगा। अब बात कर रहा हूं मैं इसकी, तो जो पंजाब का फिरोजपुर जिला, तो ये नस्ल सबसे ज्यादा कहां पाई जाएगी, गंगानगर में और हनुमानगढ़ में। तो सीधी सी बात है। तो अब बात करेंगे अपन इसके और बेसिक बात। तो देखो आप सभी को पता लग गया पंजाब का फिरोजपुर जिला इसका उत्पत्ति स्थल माना जाता है। अब बात करेंगे इसके उपनाम की। उपनाम, उपनाम देखो इसको बोलते हैं पंच कल्याणी, पंच कल्याणी। और पंच कल्याणी का मतलब होता है पांच परिवारों को पालने वाली, पांच परिवारों को, परिवारों को पालने वाली, पालने वाली, ये हो गया इसका उपनाम। देखो अगर आपसे पूछे राजस्थान में कहां कहां, तो आप बता सकते हो राजस्थान में श्री गंगानगर, राजस्थान में कहां पाई जाएगी, राजस्थान में श्री गंगानगर, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़, सबसे ज्यादा हनुमानगढ़ में ये नस्ल पाई जाएगी। अब देखो भैंस की कौन सी नस्ल है जिसको पंच कल्याणी के नाम से जाना जाता है, वो कौन सी हो गई, नीली रावी। अब इसकी विशेषता देखो, आपको आप एक बार फोटो देखिए और फोटो के माध्यम से आपको सब पता लग जाएगा कि इसकी क्या क्या हो सकती है शारीरिक विशेषता। तो पहली एक विशेषता देखो, इसके इसके जो चेहरा होता है, ध्यान रखना, इसका ललाट होता है, ये ललाट हो गया, उस पे एक सफेद क्या होता है, टीका होता है। तो पहली विशेषता हो गई भैंस, इसके ललाट पर, ललाट पर सफेद टीका होता है, सफेद टीका होता है। तो भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके ललाट पर सफेद टीका होता है, पहली आ गई नीली रावी।
अगला जो क्वेश्चन आएगा एग्जाम में पूछा हुआ है, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके डाढ़ी पाई जाती है? तो इस नस्ल के क्या पाई जाती है? डाढ़ी। एकमात्र नस्ल है जिसके डाढ़ी पाई जाती है। तो इसके, इस नस्ल के डाढ़ी पाई जाती है, ध्यान रखना डाढ़ी पाई जाती है। तो क्वेश्चन आ सकता है, बहुत दोनों लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक तो क्या हो गया, ललाट पे टीका, एक दूसरी होगी डाढ़ी पाई जाती है। अब आप देखो पैरों को देखिए, आप पैरों को, पैरों को तो भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके निचले पैर, निचला भाग या पैरों का निचला भाग क्या होता है, सफेद रंग का होता है, और यही इस नस्ल की सबसे प्रमुख विशेषता मानी जाती है। तो पैरों का लिख सकते हैं अपन, पैरों का, पैरों का निचला भाग, निचला भाग क्या होता है, सफेद रंग का होता है, सफेद रंग का होता है। और आपको फोटो दिखाई दे रही है, उसमें पैर क्या होते हैं, नीचे से सफेद। तो तीन विशेषता हो गई, पहले ललाट पे क्या होता है, सफेद टीका, दाढ़ी पाई जाती है, और पैरों का निचला भाग क्या होता है, सफेद होता है। अब एक क्वेश्चन आपको बहुत सी गाइडों में, बहुत सी किताबों में गलत देखने को मिलेगा, और वो बहुत सी राजस्थान के अंदर बहुत गाइड है उनमें गलत दे रखा है। भैंस की को, इसकी जो आंखें होती है वो होती है सफेद, जबकि आपको गाइडों में मिलेगा आंखें कैसी बताई गई है, नीली, लेकिन वो गलत है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की या ऑथेंटिक किताब आप पढ़ोगे उसमें दे रखा है सफेद। तो भैंस की कौन सी नस्ल है जिसकी आंखें सफेद होती है, और वो कौन सी नस्ल है, नीली रावी। तो इसकी आंखें कैसी हो गई, इसकी आंखें, इसकी आंखें सफेद होती है, सफेद होती है। देखो आप फोटो में देखना इसकी आंखें कैसी लग रही है आपको, सफेद। और इन आंखों को ध्यान रखना, इन आंखों को, आंखों को क्या बोलते हैं, आंखों को वोल आइज कहते हैं। ध्यान रखना, वोल आइज कहते हैं। तो दो विशेषता एक लाइन में दो क्वेश्चन जुड़ रहे हैं आपको। भैंस की कौन सी नस्ल है जिसकी आंखें सफेद होती है, और उन आंखों को क्या बोलते हैं, वोल आइज बोलते हैं। तो ये चार इंपॉर्टेंट विशेषता जहां से इसका नाम क्या हो सकता है, इसका नाम नीली रावी पड़ा। और नीली रावी नाम के बारे में बात कर ले, नीचे में लिख देता हूं, सतलज नदी का, सतलज नदी का पानी नीला होने के कारण, नीला होने के कारण इसका नाम, इसका नाम क्या पड़ गया, नीली रावी, नीली रावी पड़ा। तो छह विशेषता इसकी इंपॉर्टेंट हो गई और एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आ सकता है। अगर दूध उत्पादन की बात कर ले अपन, दूध उत्पादन इसका, तो दूध उत्पादन होगा दूध उत्पादन, दूध उत्पादन होता है इसका लगभग ध्यान रखना 1800 से 2500 लीटर तो किसका था, मुर्रा का था। और इसका जो दूध उत्पादन होगा लगभग 1500 से 1800 लीटर, 1800 लीटर प्रति ब्यांत क्या होगा, दूध उत्पादन। वसा की बात कर ले तो इसमें वसा थोड़ी सी कम पाई जाती है, लगभग 5 से लेकर 6.5% क्या पाई जाती है, वसा पाई जाती है। तो ये थी इसके बारे में इंपॉर्टेंट विशेषता। और ये दूसरी अपनी भारी नस्ल थी, वो कौन सी थी, नीली रावी थी। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट विशेषताएं हैं और यहीं से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अब नेक्स्ट जो नस्ल पढ़ते हैं अपन, और वो नस्ल है जाफराबादी। देखिए फोटो से पता लग रहा है कि ये अपनी भारी नस्ल है और अपन बात कर रहे हैं पहले भारी नस्लों की, तो ये नस्ल कौन सी हो गई, जाफराबादी। जाफराबादी। पहले इसके उत्पत्ति स्थल की बात करें तो इसका उत्पत्ति स्थल माना जाता है गुजरात का गिर जंगल, गुजरात का, गुजरात का गिर जंगल। अगर गुजरात का गिर जंगल नहीं आए तो यहां पर आ सकता है जाफराबाद क्षेत्र भी आ सकता है, काठियावाड़ क्षेत्र भी आ सकता है। तो ध्यान रखना गुजरात का काठियावाड़, काठियावाड़ क्षेत्र या फिर जाफराबाद, जाफराबाद क्षेत्र, ये भी यहां पर पूछा जा सकता है, ध्यान रखना। तो ये हो गया इसका उत्पत्ति स्थल। अब राजस्थान में देखो मैंने बताया था गुजरात के पास में कौन कौन से जिले राजस्थान में ये पाई जाएगी, मेवाड़, मेवाड़ क्षेत्र में, मेवाड़ क्षेत्र में पाई जाएगी। और मेवाड़ क्षेत्र में कौन कौन से जिले आ गए, उदयपुर आ गया, डूंगरपुर आ गया, बांसवाड़ा आ गया, सिरोही आ गया, प्रतापगढ़ आ गया, ये सब के सब जिले कौन से में आते हैं, मेवाड़ क्षेत्र में, ध्यान रखना। तो ये कहां पाई जाएगी, मेवाड़ क्षेत्र, मेवाड़ क्षेत्र में। अब बात करेंगे अपन इसका उपनाम, पहला उपनाम, उपनाम देखो ये जो नस्ल है इसके उपनाम की बात करें तो उपनाम क्या होता है आप सभी को पता होना चाहिए। इसको बोलते हैं मिनी एलिफेंट। क्या बोलते हैं, मिनी एलिफेंट, मिनी एलिफेंट। और आपको पता ही इसको हिंदी में बोले तो अपन छोटा हाथी, क्या बोल सकते हैं, छोटा हाथी। आपको फोटो में दिखाई दे रहा होगा, इतनी बड़ी नस्ल है, इतनी भारी नस्ल है, भारत की सबसे भारी नस्ल, भैंस की सबसे भारी नस्ल कौन सी होगी, मिनी एलिफेंट कौन हो गई, वो हो गई जाफराबादी। यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं होगी। मिनी एलिफेंट के अलावा आपको पता है, देखो गुजरात जो है ना, गुजरात यहां पर एक जगह है और वो आप जानते हो भावनगर, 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 भावनगर गुजरात के अंदर जगह है भावनगर, तो इसका उपनाम दूसरा हो गया भावनागिरी। क्या हो गया? भावनागिरी, भावनागिरी, गिरी यानी होता है पहाड़, और भावनगर में रहती है तो भावनगर, भावनागिरी मतलब पहाड़ जितनी भारी, बहुत भारी। और आप देखिए फोटो में ये भैंस नहीं लग रही है तो बहुत बड़ी भैंस लग रही है। तो भारत की सबसे भारी नस्ल, इसीलिए इसको उपनाम निकाल दिया मिनी एलिफेंट। देखो अब भावनागिरी किस नस्ल को जाना जाता है, वो कौन सी हो गई? ये हो गई जाफराबादी। तो दो नाम इसके उपनाम हो गए, भावनागिरी और मिनी एलिफेंट। यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं होगी। अब देखिए अगर बात करें इसकी शारीरिक विशेषता की, तो सबसे पहले बात कर ले शरीर कैसा होता है। इसका शरीर, शरीर भारी, सींग भी भारी, पूंछ भी भारी, पैर भी भारी, सब चीजें। अब यहां से एक क्वेश्चन आएगा, इसका जो गलकंबल होता है, देखो ये गलकंबल, ये गलकंबल है, इसका गलकंबल है, तो इसका जो गलकंबल और जबड़ा, यहां दोनों ओर एक सफेद रंग की पट्टी पाई जाती है। देखो गलकंबल के दोनों ओर और जबड़े के दोनों ओर। तो पहला क्वेश्चन, गलकंबल, गलकंबल और जबड़े, और जबड़े के दोनों ओर, दोनों ओर सफेद पट्टी पाई जाती है, सफेद पट्टी पाई जाती है, पाई जाती है। पहला इंपॉर्टेंट विशेषता। दूसरी बात करें तो देखो गलकंबल और जबड़े के दोनों ओर क्या पाई जाएगी? सफेद पट्टी पाई जाती है। इसका जो माथा होता है वो भारी, पूरा शरीर भारी, तो भारी तो आपको दिख रही है भाई, भारी नस्लें पड़ रही है। इसका जो सींग होता है, देखो ये सींग है, ऊपरी भाग कैसा होता है? छल्लेदार। ये इसकी इंपॉर्टेंट विशेषता है और एग्जाम में क्वेश्चन छप सकता है। भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके सींग छल्लेदार होते हैं और गर्दन के दोनों ओर क्या होते हैं? झुके हुए होते हैं। देखो भैंसों के अपने सींग ऊपर की ओर आएंगे, साइड में चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे, पीछे चले जाएंगे, लेकिन इसके सींग देखो गर्दन के दोनों ओर झुके हुए होते हैं। तो भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके सींग गर्दन के दोनों ओर झुके हुए होते हैं? इसके सींग, इसके सींग गर्दन की, गर्दन की दोनों ओर, दोनों ओर झुके हुए होते हैं, झुके हुए होते हैं। दो विशेषता। तीसरी विशेषता की बात करें तो सींग का ऊपरी भाग कैसा होता है? छल्लेदार होता है। ध्यान रखना, सींग का आगे का भाग, सींग के आगे का भाग, आगे का भाग छल्लेदार, छल्लेदार होता है। तीन इंपॉर्टेंट विशेषता देखो, पहली तो क्या हो गई, शरीर कैसा होता है, भारी होता है। उपनाम क्या हो गया, पहला उपनाम तो मिनी एलिफेंट और दूसरा उपनाम क्या हो गया, भावनागिरी। भारत की सबसे भारी नस्ल, या बोल सकते हैं भैंस की सबसे भारी नस्ल, इस लाइन की जगह पर दूसरा भी लिख सकते हैं, भैंस की, भैंस की सबसे भारी नस्ल, सबसे भारी नस्ल कौन सी हो गई, भावनागिरी, और उसका नाम क्या है, वो है जाफराबादी। दूसरी बात कर ले, गलकंबल और जबड़े के दोनों ओर क्या पाई जाती है, सफेद पट्टी। तीसरी बात करें, सींग, सींग क्या होते हैं, सिर के दोनों ओर क्या होते हैं, झुके हुए होते हैं। सींग का अगला भाग कैसा होता है, वो कैसा होता है, छल्लेदार होता है। उपनाम क्या हो गया, मिनी एलिफेंट हो गया। इसका जो माथा होता है, देखो माथा देखो आप, मंदिर के गुंबद के आकार का होता है। देखो गोल, आपने मंदिर देखा होगा, मंदिर के ऊपर वो चोटी सी होती है ना, गुंबद, उसको बोलते हैं गुंबद, उसके आकार का होता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसका माथा गुंबद के आकार का होता है, तो इसका माथा कैसा होता है, माथा, माथा गुंबद के आकार का होता है, गुंबद के आकार का होता है। बहुत अच्छी बात, चार चीजें होगी आगे समझ में। दुधारू नस्ल है, आप जानते हो भारी है तो दूध भी देगी, भारी है शरीर भी भारी भरकम है तो दुधारू नस्ल है। इसके अलावा अगर बात करें, एक इसकी और विशेषता है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसको श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार दिया हुआ है। इस ये जो नस्ल है देखो आकार में भारी नस्ल है। गुजरात की दो नस्लें हैं, ध्यान रखना, एक तो है सूरती और एक है जाफराबादी, और दोनों ही है गुजरात की। इन दोनों नस्लों को भारत की भैंस में कौन सी नस्ल है जिसको श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार मिला हुआ है? एक तो जाफराबादी और दूसरी है सूरती। इन दोनों नस्लों को श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार मिला हुआ और दोनों कहाँ की है? गुजरात की। तो लाइन लिख सकते हैं, इस, इस नस्ल को, इस नस्ल को श्रेष्ठ मादा जानवर, श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार, पुरस्कार मिला हुआ है, मिला हुआ है। और एक चीज नोट करना आप, श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार देता कौन है, तो यह आपसे क्वेश्चन आ सकता है। तो इसको देते हैं, आपने पहली क्लास में पढ़ी थी, राष्ट्रीय पशु आनुवांशिकी संसाधन ब्यूरो, और वो कहां पर है? करनाल के अंदर। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। भारत में भैंस की मान्यता प्राप्त नस्लें कितनी है? सत्रह है। उसी वही संस्थान क्या करता है, मान्यता प्राप्त नस्लों को क्या देता है? श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार। तो दो नस्लें याद रखना, सूरती और जाफराबादी, दोनों बहनें हैं, दोनों कहाँ की है? गुजरात की है, और दोनों को क्या मिला हुआ है? श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार मिला हुआ। तो यहां तक किसी को कोई समस्या नहीं आई होगी। अगर बात कर ले इसके दूध उत्पादन, तो दूध उत्पादन देखो, दूध उत्पादन, इसका दूध उत्पादन देखो कम है, भारी है, कम है, लेकिन इसका दूध उत्पादन औसत माना जाता है एक हजार से बारह सौ लीटर, एक हजार से बारह सौ लीटर। और वसा की बात कर ले तो वसा होती है लगभग सात से आठ परसेंट क्या पाई जाती है, इसमें वसा की मात्रा पाई जाती है। तो ये थी अपनी तीसरी नस्ल, और तीनों भारी नस्लें थी, और इसको आप कर सकते हो नोट डाउन। तो ये अपनी आज की तीन नस्लें हो गई। अब बात करेंगे अपन हल्की नस्लें, और हल्की नस्लें आप जानते हो जो भारी नस्लों के अलावा जितनी भी नस्लें बच गई वो कैसी होती है, हल्की नस्लें होती है। तो नेक्स्ट अगर बात करें हल्की नस्ल में, आपकी स्क्रीन के ऊपर है सूरती। कौन सी नस्ल है? सूरती। देखो अब ये आ गई हल्की नस्लें, शकल से ही दिख रही है आपको, इसकी सूरत ही इतनी बढ़िया है, इसका नाम निकाल दिया सूरती। और इसका उत्पत्ति स्थल की बात करें तो इसका उत्पत्ति स्थल है गुजरात का खेरा जिला, गुजरात का खेरा जिला क्या माना जाता है इसका उत्पत्ति स्थल। अगर गुजरात का खेरा जिला नहीं आए तो वहां पर पास में ये बड़ौदा जिला भी माना जाता है, तो बड़ौदा जिला भी आप बोल सकते हो, बड़ौदा, बड़ौदा जिला ये भी गुजरात का जिला है। ये दोनों जिले क्या माने जाते हैं, इसके उत्पत्ति स्थल माने जाते हैं। अब यहां से एक क्वेश्चन आएगा, राजस्थान में ये नस्ल कहां पाई जाती है? तो आपको मैंने बताया था इधर गुजरात है, इधर की साइड गुजरात है, और यहां पर उदयपुर या डूंगरपुर या बांसवाड़ा। तो सिंपल सी बात है, ये जो नस्ल है ये पाई जाएगी डूंगरपुर और बांसवाड़ा। तो राजस्थान में, राजस्थान में डूंगरपुर और बांसवाड़ा में ये नस्ल पाई जाती है सबसे ज्यादा। तो ये दो जिले हो गए, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। अब आपसे पूछा जाएगा इसका उपनाम क्या होता है। देखो ये जो आपके सामने नस्ल दिखाई दे रही है ये अपने भारत की सबसे छोटी नस्ल है। आपसे पूछा जाएगा इसका उपनाम, उपनाम तो इसको बोलते हैं शहरी भैंस, शहरी भैंस, या बोल दो आप इंग्लिश में सिटी बफेलो, सिटी बफेलो। देखो सिटी बफेलो, भैंस की किस नस्ल को शहरी भैंस कहा जाता है? और शहरी भैंस क्यों? क्योंकि शहरों में पालने के लिए सबसे उपयुक्त नस्ल कौन सी मानी जाती है? वो मानी जाती है सूरती। क्यों? क्योंकि ये आकार में बहुत छोटी होती है, सबसे छोटी नस्ल। देखो क्वेश्चन आएगा, पहली विशेषता इसकी बात करें, इसकी विशेषता की बात करें तो आकार में, आकार में सबसे छोटी नस्ल, सबसे छोटी नस्ल कौन सी मानी जाती है? सब आकार में सबसे छोटी नस्ल कौन सी है? वो कौन सी है? सूरती। इसलिए इसका नाम क्या निकाल दिया, इसका नाम क्या निकाल दिया, वो निकाल दिया सिटी बफेलो। शहरों के अंदर जमीन कम होती है, कम जमीन होती है, छोटी नस्लें चाहिए उनको, तो वो कौन सी को पालते हैं? सूरती को। अगर बात करें इसके रंग, इसका रंग तो वो होता है रंग बादामी। कैसा होता है? बादामी। और इसका रंग कैसा हो गया? बादामी हो गया। तो ये भी बात है, इसके पशु का रंग कैसा? काला, या फिर बोल सकते हैं अपन बादामी। भारत की सबसे छोटी नस्ल बोल दी इसको, और इस नस्ल को क्या मिला हुआ? श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार। अब एक क्वेश्चन और आता है, लिख ही देते अपन, इस नस्ल को, नस्ल को श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार भी, श्रेष्ठ मादा जानवर पुरस्कार भी, भी मिला हुआ है, मिला हुआ है। तो ये भी बात हो गई। अगर नेक्स्ट बात करें इसकी, तो इस नस्ल की बात करें तो ये जो नस्ल है इसके सींग खूब बार जेट लेवल के आईसीआर में खूब बार क्वेश्चन पूछा हुआ, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके सींग दराती के आकार के होते हैं, दराती आकार के सींग। देखो ये जो सींग है यहाँ पर थोड़े थोड़े गड्ढे से ऐसे दराती के आकार के, आपने दराती के दांते देखे होंगे, दराती के, दराती के दांते होंगे, तो वैसे ही क्या होते हैं इसके सींग होते हैं। तो इसके सींग, इसके सींग दराती के आकार के, दराती के आकार के, या हसिया बोल सकते हो आप, हसिया के आकार के, हसिया के आकार के, आकार के होते हैं, होते हैं। तो ये भी आप ध्यान रखना, हसिया के आकार की। अब इसमें देखो मैंने अभी बताया था आपको जाफराबादी पढ़ाई थी पहले, जाफराबादी में बताया था गल कंबल और जबड़े के दोनों ओर सफेद पट्टी पाई जाती है, वो भी गुजरात की थी, ये भी गुजरात की थी। गुजरात की नस्लों में एक चीज ध्यान रखना, सफेद रंग की पट्टियां पाई जा रही है, तो उसमें गलकंबल और जबड़ा था। और इसमें क्या होता है, इसमें एक तो अधरवक्ष, देखो ये आ गया ब्रिस्केट, ये अधर वक्ष, एक तो अधर वक्ष और दूसरी पाई जाती है जबड़े के दोनों ओर। इसमें दो पट्टियां पाई जाती है, एक तो अधर वक्ष और एक जबड़े के दोनों ओर। तो मैं लिख सकता हूं अधर वक्ष, अधर वक्ष, या अधर वक्ष नहीं आया आपको ब्रिस्केट भी आ सकता है वहां पर, ब्रिस्केट, अधर वक्ष व जबड़े, जबड़े के दोनों ओर, दोनों ओर सफेद पट्टी पाई, सफेद पट्टी पाई जाती है, पाई जाती है। तो ये चीज इसकी इंपॉर्टेंट विशेषता है। इसके अलावा अगर बात कर ले इसके दूध उत्पादन की, तो दूध उत्पादन जो होता है, दूध उत्पादन इसका 900 से 1300 लीटर होता है, 900 से 1300 लीटर होता है। अगर वसा की बात कर ले, फैट की बात कर ले, तो औसत साढ़े सात परसेंट इसमें क्या होती है, वसा होती है। तो वसा कितनी होगी इसमें, लगभग साढ़े सात, सात पॉइंट पाँच परसेंट क्या पाई जाती है, इसके दूध में वसा पाई जाती है। तो ये थी अपनी सिटी बफेलो, शहरी भैंस। और क्वेश्चन आ सकता है शहरों में पालने के लिए भैंस की किस नस्ल को पाला जाता है। ये ध्यान रखना, आकार में सबसे छोटी नस्ल है, आकार में, आकार में सबसे छोटी नस्ल कौन सी है, वो है सिटी बफेलो, और वो आ गई सूरती। अब नेक्स्ट जो नस्ल है अपनी, वो नस्ल बहुत ही अच्छी नस्ल है, और वो नस्ल है भदावरी। देखो भदावरी, देखो भदावरी की बात कर ले तो इसका उत्पत्ति स्थल पहले बात करें तो इसका उत्पत्ति स्थल है उत्तर प्रदेश, यूपी का, उत्तर प्रदेश का आगरा जिला, आगरा जिला, उत्तर प्रदेश का आगरा जिला। और इस जिले की एक तहसील है और वो है बाह तहसील, बाह उप जिले की बाह तहसील, बाह तहसील, तहसील, तहसील का भदावरा स्टेट, भदावरा स्टेट। देखो ये राज्य नहीं है स्टेट, ये जगह का नाम है। उत्तर प्रदेश के आगरा जिले की बाह तहसील का भदावरा स्टेट क्या माना जाता है, भदावरी नस्ल का उत्पत्ति स्थल। अब राजस्थान में देखो यूपी के पास में कौन है, राजस्थान में ये कहां पाई जाएगी, राजस्थान में ही पाई जाएगी भरतपुर और धौलपुर, वह धौलपुर में, उत्तर प्रदेश के पास में यही जिले आते हैं, भरतपुर और धौलपुर। अब इस नस्ल से आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस साल कृषि पर्यवेक्षक, कृषि पर्यवेक्षक 2021 में भी एग्जाम में पूछा हुआ है, हर बार इस भदावरी और मुर्रा ये दो नस्लें ऐसी है, इनमें से आपको एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन ये पूछा था कि भदावरी नस्ल किस भैंस की, किस कृषि पर्यवेक्षक 2021 में पूछा था कि भैंस की किस नस्ल का रंग किस नस्ल का रंग बादामी होता है, और उसका राइट आंसर था भदावरी। तो पहले बात कर ले इसका रंग, रंग तो इसके पशु का रंग बात करें, पशु का रंग का रंग तांबे जैसा, ध्यान रखना तांबे जैसा लालिमा लिए, लालिमा लिए बादामी होता है। तो इसका रंग कैसा हो गया, बादामी होता है। पहली बात होता है, पहली विशेषता हो गई। ये जो भैंस है देखो आगे से तो पतली और पीछे से क्या होती है, चौड़ी होती है। तो ये भी शारीरिक विशेषता में बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। भैंस की कौन सी नस्ल है जो आगे से पतली, आगे से पतली, पतली और वह पीछे से चौड़ी होती है, पीछे से चौड़ी होती है, चौड़ी होती है। तो दूसरी विशेष होती है। दूसरी विशेषता की बात करें तो इसका शरीर देखो आगे से पतली होगी, पीछे से चौड़ी होगी, तो शरीर आकार कैसा होगा, त्रिकोणाकार। तो क्वेश्चन यहीं से बनता है, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसका शरीर आकार त्रिकोणाकार, तो इसका शरीर आकार, शरीर आकार त्रिकोणाकार होता है, त्रिकोणाकार होता है, होता है। तो इसका शरीर आकार कैसा हो गया, त्रिकोणाकार, मतलब आगे से पतली और पीछे से चौड़ी होगी, तो शरीर ऑटोमेटिक ही त्रिकोणाकार हो गया। अगर बात करें देखो इसके अयन, अयनों की बात करें तो इसके अयन होते हैं वो छोटे होते हैं, अयन छोटे होते हैं, इसके अयन, अयन छोटे, लेकिन इन छोटे अयनों पर क्या होती है, दुग्ध शिराएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। जो अयन होते हैं ना, अयन, ये अयन हो गए, इनके ऊपर दुग्ध शिराएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, मतलब वो जो नसें होती है ना अपने शरीर की नसें, वो दिखाई देती है। तो वैसे ही अयनों के ऊपर दुग्ध शिराएं क्या होती है, स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तो क्वेश्चन बनता है अयन छोटे एवं अयनों पर, अयनों पर दुग्ध शिराएं, दुग्ध शिराएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, स्पष्ट रूप से दिखाई देती है, दिखाई देती है। तो अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। अब आपसे क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके अयनों का रंग गुलाबी होता है। तो इसके अयन कैसे होते हैं, गुलाबी रंग के। अयन कैसे होंगे, अयन, अयनों का रंग, का रंग गुलाबी होता है। देखो एक एक लाइन, होता है। एक एक लाइन इसकी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस नस्ल से हमेशा क्वेश्चन आता है। तो अयन कैसे होंगे? देखो अयन तो होते हैं छोटे, अयनों के ऊपर दुग्ध सिराएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है और अयनों का रंग कैसा होता है? गुलाबी होता है। अब देखो ये भैंस यूपी की है, आपको पता है, और उत्तर प्रदेश के अंदर क्या होता है, बहुत ही डेंजर इलाका माना जाता है। भारत में सबसे डेंजर की बात करें, लड़ाई दंगों से नहीं डरता, हर छोटी सी बात में बहस कर लेते हैं लोग। आप कभी यूपी जाना, वहां पर इतना मतलब खौफ है क्योंकि माहौल ही ऐसा है। और ये जो भैंस है ना, ये भैंस उस इलाके में रह रही है, मतलब भैंस की सबसे भोली नस्ल है, लेकिन उन डेंजर लोगों के बीच में रह रही है। सोचिए आप, तो भैंस की सबसे भोली नस्ल या सबसे सहनशील नस्ल कौन सी है? वो है भदावरी। तो क्वेश्चन बन सकता है, सबसे सहनशील नस्ल, सबसे सहनशील नस्ल, सहनशील नस्ल कौन सी है? भदावरी, या इसको बोल दो भोली। सबसे भोली नस्ल कौन सी है? वो है भदावरी। यहीं से क्वेश्चन आएगा। देखो यूपी के लोगों में क्या गर्मी सहन नहीं होती है, छोटी सी बात पे थोड़ी सी बात करोगे लड़ मरेंगे, गुस्सा जल्दी हो जाते हैं। लेकिन ये भैंस इतनी भोली है, सबसे ज्यादा गर्मी सहन करने वाली है। भारत में जितनी भी भैंसों की नस्लें हैं, सबसे ज्यादा गर्मी सहन करने वाली नस्ल कौन सी है? वो कौन सी है? भदावरी। ध्यान रखना। आगे बात करते हैं अपन, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा गर्मी सहन, गर्मी सहन करने वाली, सहन करने वाली नस्ल, करने वाली नस्ल कौन सी है? वो है अपनी भदावरी। बहुत इंपॉर्टेंट, अच्छी, अच्छा क्वेश्चन बढ़ता है। अब देखो वो जो नस्ल मैंने आपको बताई थी, ये इस नस्ल की एक और विशेषता रहेगी, इसके जो गला होता है ना, गला, यहाँ पर दो क्या पाई जाती है? सफेद धारियां। देखो याद रखो आप, मैंने जाफराबादी बताई थी पहली नस्ल, उसके तो गलकंबल और जबड़े के दोनों ओर। दूसरी मैंने बताई सूरती, सूरती में बताया था अधरवक्ष और जबड़े के दोनों ओर। और तीसरी नस्ल बता रहा हूं जिसमें क्या होता है, दो सफेद रंग की पट्टियां कहां पाई जाती है, वो आप याद रखना, इसके गले में, गले में, इसके गले में, इसके गले में दो सफेद रंग की, सफेद रंग की पट्टियां, पट्टियां पाई जाती है, पाई जाती है, जिन्हें, इन्हें क्या बोलते हैं, जिन्हें जनेऊ। आपने देखा होगा पंडित जी पहनते हैं जनेऊ या कंठमाला कहते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन, कंठमाला कहते हैं, उसे क्या बोलते हैं, जनेऊ या कंठमाला। अगर दूध उत्पादन देखो, यहां से सबसे ज्यादा मैंने दूध उत्पादन बताया था और वो बताया था आपको मुर्रा का, मुर्रा नस्ल का बताया था सबसे ज्यादा दूध उत्पादन। तो इसका जो दूध उत्पादन होता है तो वो लगभग दूध उत्पादन वो होता है लगभग 1800 से 2000 लीटर, लीटर प्रति ब्यावत, ब्यावत। और वसा आपको पता ही है पूरे भारत में सबसे ज्यादा वसा की मात्रा किसमें पाई जाती है, भदावरी, जो कि खूब बार जेट में क्वेश्चन आया हुआ है। तो सबसे वसा, वसा होती है इसके अंदर दूध में तेरह परसेंट। आगे ब्रैकेट में लिख सकते हो, भारत में सर्वाधिक वसा वाली वसा, सर्वाधिक वसा इसी के दूध में, इसी के दूध में पाई जाती है, पाई जाती है। और अगर औसत दूध उत्पादन की बात कर ले तो लगभग चार से पांच लीटर दूध क्या होती है प्रतिदिन देती है। तो ये थी अपनी सूरती। दोबारा रिवीजन करवा रहा हूं मैं सूरती का। देखो पहली बात, उत्तर प्रदेश का आगरा जिले की क्या होगी, बाह तहसील इसका उत्पत्ति स्थल हो गया। राजस्थान में कहां पाई जाएगी, भरतपुर और धौलपुर में पाई जाएगी। पशु का रंग कैसा हो गया, तांबे जैसा लालिमा लिए कैसा हो गया, बादामी रंग का हो गया। आगे से क्या होगी, पतली, और पीछे से क्या होगी, चौड़ी होगी। कैसा हो गया शरीर आकार, त्रिभुजाकार हो गया। इसके अलावा अयन क्या होते हैं, छोटे होते हैं, और अयनों पर दुग्ध शिराएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। अयनों का रंग पूछ ले आपको तो कैसा हो गया, गुलाबी रंग हो गया। अगर बात करें तो सबसे सहनशील नस्ल, सबसे भोली नस्ल, सबसे ज्यादा गर्मी सहन करने वाली नस्ल। दूसरी बात करें तो सबसे इसके क्या होती है, गले में दो सफेद रंग की पट्टियां पाई जाती है, जिन्हें क्या बोलते हैं, जनेऊ या फिर बोलते तो कंठमाला। दूध उत्पादन पूछे तो 1800 से 2000 लीटर हो गया। वसा पूछे तो सबसे ज्यादा भारत में सर्वाधिक वसा की मात्रा 13% किसमें, भदावरी में। और औसत दूध उत्पादन पूछे तो 5 लीटर प्रतिदिन। अब ये जो नस्ल है ये है मेहसाना, मेहसाना। और मेहसाना का उत्पत्ति स्थल आपसे पूछा जाएगा और वो है गुजरात का मेहसाना जिला। तो क्या हो गया, गुजरात का मेहसाणा जिला, या फिर बोल सकते हो बनासकांठा भी, बनासकांठा, बनासकांठा, गुजरात का बनासकांठा। अब आपको फोटो दिखाई दे रही होगी। इस नस्ल की बात करें तो खूब बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब गुजरात में पाई जाती है तो राजस्थान में क्या हो गया, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा। तो ये लिखने की आपको आवश्यकता नहीं, क्योंकि दिमाग में एक ही बार याद रख लो, गुजरात आए तो उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, मेवाड़ क्षेत्र। अगर एमपी आए तो हाड़ौती क्षेत्र, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़। यूपी पूछे तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर। अगर हरियाणा पूछे तो अलवर, दिल्ली, अलवर वाला क्षेत्र आ गया। अगर पंजाब पूछे तो गंगानगर, हनुमानगढ़। अगर इधर पाकिस्तान वाला आ जाए एरिया तो जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर आ गया। तो सीधा मैप की सहायता से आप मैप बना के देखिए, उसमें आपको एहसास हो जाएगा। राजस्थान में कहाँ पाई जाएगी? राजस्थान में ये मेवाड़ क्षेत्र में, मेवाड़ क्षेत्र में। और मेवाड़ क्षेत्र में कौन कौन आ गया? उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़। अब ध्यान देना, ये जो नस्ल अपने सिलेबस में, ये किससे बनी थी? संकरण से बनी थी। कैसे बनी थी? इसमें क्या हुआ, मुर्रा तो था नर, संकरण किस किस का हुआ था? मुर्रा तो ये तो क्या था, नर था। और मादा कौन से थी? सूरती क्या थी? मादा थी। सूरती कौन थी? मादा। मादा और नर के बीच संकरण कराया गया, दोनों से कौन सी नस्ल प्राप्त हुई? मेहसाणा नस्ल प्राप्त हुई। अब देखो मेहसाणा नस्ल तो प्राप्त हो गई, अब इनके गुण तो इसी में आएंगे। आप फोटो देखिए एक बार, इसका रंग कैसा हो गया, बात कर ले, क्योंकि नर पापा जी कौन थे? ये थे नर। नर कौन थे? मुर्रा। मम्मी कौन थी? सूरती। तो अब दोनों के लक्षण आएंगे, और लक्षण में क्या हो गया? पशु का रंग, पशु का रंग कैसा हो गया। अब आप याद रखिए इसमें पशु का रंग देखो, मुर्रा का कैसा था? काला। पशु का रंग कैसा हो गया? काला। या फिर कैसा हो गया? सूरती का कैसा था? बादामी। तो पशु का रंग काला या कैसा हो गया? बादामी हो गया। इसमें सोचने की बात ही नहीं है। अब मैंने बताया था जब मुर्रा पढ़ाई थी, मुर्रा में बताया था उसकी मुंह, पैर और पूंछ पर सुनहरे रंग के बाल पाए जाते हैं, आपको शायद याद आ गई होगी। लेकिन इसमें, इसमें चेहरे, चेहरे पर, टांगों पर और पूंछ पर सफेद धब्बे होते हैं, क्योंकि लक्षण तो इसी के आएंगे। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है, चेहरे, टांगे और पूंछ, वह पूंछ, पूंछ पर सफेद धब्बे पाए जाते हैं, सफेद धब्बे होते हैं, धब्बे होते हैं। अरे लक्षण उसी के आएंगे, तो ये चीज भी इंपॉर्टेंट विशेषता है। यहां से एक क्वेश्चन आता है। अब इसमें मुर्रा देखो, मुर्रा क्या थी? नर। और मुर्रा नस्ल आपको पता है सबसे ज्यादा दूध देती थी।
सूरती सबसे छोटी नस्ल थी, आकार में बताई थी मैंने, सबसे छोटी। इसके लक्षण क्या है, इसमें दूध उत्पादन बढ़ गया इसका। और दूध उत्पादन क्वेश्चन आएगा, भारत में जितनी भी भैंस की नस्लें हैं सबसे लंबा दुग्ध काल, मतलब बहुत दिनों तक दूध देती है, तो क्वेश्चन बन सकता है सबसे लंबा दुग्ध काल, सबसे लंबा दुग्ध काल, दुग्ध काल किस नस्ल का है, और इसका दुग्ध काल होता है तीन सौ बावन दिन तक। ये भैंस लगातार तीन सौ बावन दिन तक क्या देती है, दूध देती रहती है। तो ध्यान रखना सबसे लंबा दुग्ध काल किस नस्ल का है, वो आ गई मेहसाना का। अगर दूध उत्पादन पूछ ले आपको तो दूध उत्पादन होता है इसका लगभग, दूध उत्पादन उत्पादन है बारह सौ से सत्रह सौ लीटर लीटर प्रति ब्यावत, है ना। और वसा अगर आपसे पूछे वसा की मात्रा, तो औसत भैंसों की वसा हो गई, वसा वसा हो गई लगभग छह प्रतिशत क्या पाई जाती है, वसा की मात्रा पाई जाती है। ये तो ये थी अपनी कौन सी, मेहसाना नस्ल। और अब अपने सिलेबस की लगभग लगभग सेकंड लास्ट नस्ल पढ़ेंगे अपने, नागपुरी। और बहुत ही अच्छी नस्ल है नागपुरी, भी अपने सिलेबस में दे रखी है और वहीं से भी कोई क्वेश्चन आ सकता है। और वो लीजिए आपके सामने स्क्रीन के सामने ये नस्ल आ गई आपकी नागपुरी। नागपुरी। और नागपुरी का उत्पत्ति स्थल बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि नागपुरी का उत्पत्ति स्थल क्या है, नागपुर, महाराष्ट्र। नागपुर कहाँ आता है, महाराष्ट्र के अंदर आता है। तो यह कोई कंफ्यूजन वाला कोई क्वेश्चन नहीं है। लेकिन नागपुरी में हमेशा एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इसका उपनाम क्या है। आप एक बार गौर से फोटो को देखिए, नागपुरी नस्ल को देखिए, तो इसका उपनाम की पहले बात करिए तो उपनाम हो गया इलीचपुरी भैंस। ये डबल ओ क्वेश्चन आया हुआ है, इलीचपुरी भैंस, इलीचपुरी नस्ल के, इलीचपुरी क्या हो गया, इसका उपनाम हो गया। भैंस की किस नस्ल को इलीचपुरी के नाम से जाना जाता है, तो वो कौन सी हो गई, नागपुरी हो गई। सबसे लंबे सींग, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके सींग लंबे होते हैं, ध्यान रखना। और लंबे तलवार की बात ही नस्ल, देखो इसके सींग, मैंने तो फोटो फिर भी छोटी ली है क्योंकि वह सींग ज्यादा लंबे नहीं, नहीं तो इस नस्ल के सींग आप डायग्राम देखना, आप अपने नेट पे देखना, नागपुरी नस्ल बहुत लंबे लंबे सींग, आप खुद डर जाओगे। तो इसके सींग कैसे होते हैं, तलवार की बातें। तो भैंस की इसके सींग, इसके सींग, इसके सींग सबसे लंबे, सबसे लंबे लंबे वह तलवार की भांति, वह तलवार की, तलवार की भांति लंबे होते हैं, लंबे होते हैं। पहला क्वेश्चन तो यहीं से बनेगा। दूसरी बात, इसका उपनाम मैंने बता दिया इलिचपुरी। और ये जो नस्ल है इसके सिर्फ सींग ही तलवार की बात ही, लेकिन भारत की सबसे हल्की नस्ल है। देखो यहीं भी कंफ्यूज हो गए, भारत की, भारत की सबसे हल्की नस्ल, सबसे हल्की नस्ल कौन सी है? वो हो गई नागपुरी। अब देखो यहां मैंने बताया था हल्की मतलब फोरी, वजन में सबसे हल्की नस्ल। मैंने आपको बताया था सूरती जब पढ़ाया था तो सूरती में क्या बताया था, आकार में सबसे छोटी। अरे वो आकार में सबसे छोटी है और ये सबसे हल्की नस्ल है, वजन में सबसे हल्की नस्ल है। आप भी इसको उठा के पांच सात किलोमीटर दूर फेंक सकते हो, इतनी हल्की नस्ल है। तो ध्यान रखना क्वेश्चन तीन बन गए इसमें से। उपनाम क्या हो गया, इलिचपुरी भैंस। दूसरी बात सींग कैसे हो गए, सबसे लंबे और तलवार की बात ही हो गई। और तीसरी जो विशेषता थी सबसे हल्की नस्ल है। दूध उत्पादन देख लो आप इसका, दूध उत्पादन, दूध उत्पादन और वसा की अगर बात बात कर ले तो लगभग इसका दूध उत्पादन होता है वो होता है 1500 लीटर प्रति ब्यावत, 1500 लीटर प्रति ब्यावत। और अगर वसा की बात करें तो लगभग मानी जाती है सात परसेंट क्या मानी जाती है, वसा इसके दूध में मानी जाती है। तो ये थी अपने सिलेबस के अंतर्गत जो भी नस्लें थी उनके बारे में। और अब एक लास्ट और नस्ल है जो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन एग्जाम में कहीं से भी कोई क्वेश्चन आ सकता है, और वो नस्ल मैं आपको बता देता हूं। इसका नाम है इस नस्ल का टोडा, टोडा भैंस। देखो टोडा नस्ल आपके सामने दिखाई दे रही है टोडा। इस टोडा नस्ल में से एक बार क्वेश्चन आया हुआ था, इसका उत्पत्ति स्थल देख लो आप, तो इसका उत्पत्ति स्थल है दक्षिणी भारत। दक्षिणी भारत क्या माना जाता है, इसका उत्पत्ति स्थल माना जाता है, ओरिजिन पैलेस माना जाता है दक्षिणी भारत। इसमें से एक बार एग्जाम में क्वेश्चन आया होता, भारत की सबसे लड़ाकू नस्ल कौन सी है, भैंस की सबसे लड़ाकू नस्ल कौन सी है, तो वो कौन सी आएगी, टोडा आएगी। तो पहले इसकी शारीरिक विशेषता की बात करें तो इसके शरीर पर, इसके पूरे शरीर पर बाल पाए जाते हैं, पूरे शरीर पर बाल पाए जाते हैं, बाल पाए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, भैंस की कौन सी नस्ल है जिसके पूरे शरीर पर क्या पाए जाते हैं, बाल पाए जाते हैं। और भारत की सबसे लड़ाकू नस्ल कौन सी है, वो है टोडा। तो दूसरी विशेषता है भारत की, भारत की सबसे, सबसे लड़ाकू नस्ल, लड़ाकू नस्ल, लड़ाकू नस्ल या भैंस की सबसे लड़ाकू नस्ल कौन सी हो गई, टोडा। तो प्यारे साथियों ये थी आज की अपनी भैंस की नस्लें। कल अपन पढ़ेंगे पूरे जोश के साथ गाय की नस्लें। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ, और वो जो टॉपिक होगा वो होगा गाय की नस्लें।